Hello everyone, आप सबका करता हूं एक बार फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल DIGITECH GYAN में। तो पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड की तरफ से जो बोर्ड की क्लासेस के जो एग्ज़ाम है वो तेरह फरवरी से शुरू होने वाले हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड की तरफ से नॉन बोर्ड क्लासेस के जो एग्ज़ाम है वो कब से शुरू होंगे, उनकी थ्योरी की जो डेट शीट है या फिर जो प्रैक्टिकल की डेट शीट है उसके बारे में सारी जो जानकारी है आपको इस वीडियो में हम प्रोवाइड करने वाले हैं। तो काफ़ी सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो हमारे चैनल के साथ जुड़े हुए हैं। तो अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे नेक्स्ट जो भी अपडेट्स आएंगी वो आपको मिलती रहेंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड की तरफ से जो नॉन बोर्ड क्लासेस के जो एग्ज़ाम है वो मार्च मंथ में फर्स्ट वीक से आपके जो हैं वो स्टार्ट हो जाएंगे। तो इसके संबंध में जो रिटर्न डेट शीट है वो भी जल्द ही जारी होने वाली है। तो जैसे ही जो रिटर्न डेट शीट जारी होगी तो हम आपको एक वीडियो के ज़रिए सारी जो डेट शीट होगी वो अपडेट कर देंगे। इसके अलावा आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर भी आपको जो डेट शीट है वो मिल जाएगी जब भी डिपार्टमेंट की तरफ से जारी की जाएगी। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आपके जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होंगे, जितने भी आपने कुछ सब्जेक्ट रखे होंगे उनके आपके प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होंगे, जैसे कंप्यूटर साइंस है या फिर फिज़िकल एजुकेशन है या फिर आपने कोई एन एस के सब्जेक्ट रखा है या फिर कोई और सब्जेक्ट है आपका प्रैक्टिकल का, तो आपके जो नॉन बोर्ड क्लासेस के जो प्रैक्टिकल हैं वो आपके थ्योरी एग्ज़ाम से पहले होंगे। तो जब भी आपकी रिटर्न डेट शीट आएगी तो उसके एक हफ़्ता पहले आपके जो प्रैक्टिकल के एग्ज़ाम हैं वो हो जाएंगे। उसके बाद आपके थ्योरी के एग्ज़ाम होंगे और आपका जो रिज़ल्ट है वो थर्टी फर्स्ट तक डिक्लेयर कर दिया जाएगा, यानी कि एक अप्रैल से आपका जो नया सेशन है वो शुरू हो जाएगा। तो इस तरह आपके जो भी एग्ज़ाम है वो फर्स्ट वीक से लगभग आपके जो है वो स्टार्ट हो जाएंगे। तो जैसे ही डेट शीट जारी की जाएगी डिपार्टमेंट की तरफ से तो हम आपको पूरी जो डेट्स है वो बता देंगे कि किस डेट से आपके जो एग्ज़ाम है वो शुरू होंगे। तो six class, seventh class, ninth class, eleventh class के जो एग्ज़ाम है वो एक साथ ही स्टार्ट होंगे। तो इनकी जो डेट शीट है वो जो बनेंगी वो एक ही डेट से आपके जो एग्ज़ाम है वो शुरू हो जाएंगे। तो एग्ज़ाम की जो टाइमिंग है वो क्या रहेगी, आ, कितनी देर तक आपके जो एग्ज़ाम है वो ख़त्म होंगे, तो जब भी जो डेट शीट आएगी तो उसमें सभी जो चीज़ें हैं वो बताई जाएंगी। इसके अलावा और भी जो इंस्ट्रक्शंस है वो भी हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। तो काफ़ी सारे जो कमेंट्स या क्यूरीज आ रही थी कि जो नॉन बोर्ड की क्लासेस के एग्ज़ाम है उसके बारे में जो अपडेट है वो दी जाए, तो आपको अपडेट पता चल गई है कि आपके जो एग्ज़ाम है वो मार्च मंथ में होंगे। तो कुछ क्वेश्चन आ रहे थे कि क्या फरवरी मंथ में हो गए एग्ज़ाम, तो यहाँ पर बता दूं कि आपके जो एग्ज़ाम है वो फरवरी में नहीं शुरू होंगे, आपके जो एग्ज़ाम है वो मार्च मंथ में ही शुरू होंगे। तो इसके लिए जो भी शेड्यूल होगा या जो भी क्वेश्चन पेपर आपके स्कूल की तरफ से बनेंगे या डिपार्टमेंट की तरफ से भेजे जाएंगे उसके बारे में भी हम आपको डिस्ट्रिक्ट आने के बाद सारी जो बातें हैं वो क्लियर कर देंगे। तो फिलहाल आज की इस वीडियो में यही अपडेट्स है। इसी तरह की और भी अपडेट्स जानकारी लेने के लिए बने रहेगा हमारे चैनल के साथ। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।